हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए टाटा नेक्सन xz प्लस लेकर आया हूँ। कार की कुछ इस तरह से की मिलती है। कार फ्रंट से देखने में काफ़ी हैवी लुक के साथ आती है, जो देखने में काफ़ी सुंदर भी लगती है। फ्रंट में आपको पियानो ब्लैक फिनिश, साथ में tata का बड़ा सा लोगो, बॉडी कलर बम्पर, नीचे आपको प्लेट भी देखने को मिल जाएगी सिल्वर कलर की। फ्रंट की अगर बात करें तो कार में आपको टोइंग के लिए भी स्पेस दे रखा है। नीचे बम्पर में फॉग लैम्प, कार में आपको day and night running LED मिल जाएगी, जो देखने में कार को एक अच्छा लुक देती है। प्रोजेक्टर हेडलैम्प, साथ में nexon की बेजिंग। कार फ्रंट से देखने में काफ़ी मस्कुलर लुक के साथ आती है। कार की और फ्रंट की बात की जाए तो आपको हेलोजन लाइट के साथ ही फॉग लैम्प देखने को मिलेंगे। कार में आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक मिल जाएंगे। Car diamond cut alloy wheel के साथ आती है, जिसमें आपको 215 60 आर सोलह के टायर मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी बड़े साइज़ के हैं। साइड से और बात की जाए तो आपको पियानो ब्लैक कलर में O R B M, O R B M पे ही आपको इंडिकेटर दे रखे हैं। ए और बी पिलर आपको ब्लैक कलर में मिल जाएंगे। कार में बॉडी कलर डोर हैंडल देखने को मिल जाते हैं। अगर कार के ऊपर की बात की जाए तो आपको कार में रूफ रेल भी देखने को मिलेगी। Nexon 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है। sunroof मिल जाएगी, जिसका साइज ज़्यादा बड़ा नहीं है। कार की अगर रियर की बात की जाए तो कार रियर से भी काफ़ी शानदार लुक्स आपको प्रोवाइड करती है। कार की अगर टेल लाइट की बात की जाए तो आपको एलईडी स्टॉप लाइट मिलती है, हेलोजन इंडिकेटर, हेलोजन बैकलाइट, नीचे डिफॉगर, बम्पर आपको ब्लैक एंड बॉडी कलर में आपको मिल जाएगा। कार में आपको 4 पार्किंग सेंसर मिल जाती हैं। नीचे आपको सिल्वर प्लेट भी देखने को मिलती है। पीछे nexon की बेजिंग, बैक कैमरा, tata का लोगो, वाइपर, दो शेर आपको देखने को मिल जाएंगे इसमें। डिफॉगर, लोकल वोकल की बेजिंग, स्टॉप लाइट, shark fin antenna जैसी फीचर्स के साथ कार आती है। कार की अगर और बात करें तो आपको ब्लैक पियानो में ओ आर बी एम उस पर ही आपको इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। रिक्वेस्ट सेंसर कार में आपको मिल जाता है। कार के अगर इंटीरियर की बात करें तो आपको ब्लैक एंड बेज के कॉम्बिनेशन में आपको इंटीरियर मिल जाएगा। चारों पावर विंडो कार में आपको मिल जाती है। थोड़ा सा यहाँ पर सॉफ्ट टच भी कार में दे रखा है। हार्ड प्लास्टिक का ज़्यादातर इस्तेमाल हुआ है। डोर हैंडल की बात करें तो वो क्रोम में आपको देखने को मिल जाएगा। ओ आर बी एम आपको ऑटो फोल्डेबल और एडजस्टेबल मिल जाएंगे, जिसके कंट्रोल आपको ड्राइवर साइड पर मिल जाएंगे। स्पीकर, अम्ब्रेला होल्डर, यहाँ पर आपको एक लीटर की बोतल के लिए स्पेस दे रखा है। यहाँ पर लाइट भी है, गेट खोलेंगे तो लाइट जलेगी। ये बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर्स के तौर पर भी आप कह सकते हैं। ड्राइवर साइड सीट आपको हाइट एडजस्टेबल रिक्लाइनिंग के साथ मिल जाती है। इसको आप सिक्स वे में आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। कार की अगर और बात की जाए तो इंटीरियर से कार काफ़ी सुंदर देखने को मिलेगी। ऐसे आप अपने थोड़े बहुत कॉइन वगैरह या मोबाइल रख सकते हैं। कार के ब्लोअर के चारों तरफ आपको क्रोम फिनिश देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा हार्ड टच मिल जाएगा। कार के स्टीयरिंग की बात करें तो आपको टिल्ट इसमें स्टीयरिंग मिलता है। tata का बड़ा सा लोगो, म्यूजिक कंट्रोल मिल जाएंगे आपको। क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा, जो कि एक बहुत अच्छा फीचर है। ऐसे आपको लाइट के एडजस्ट कर सकते हैं। वाइपर्स के कंट्रोल मिल जाएंगे आपको। चलिए मैं आपको बैक स्पेस भी कार में चेक करा देता हूँ। इंटीरियर की बात करें तो आपको सेम इंटीरियर देखने को मिल जाएगा, ब्लैक एंड बेज के कॉम्बिनेशन में। Door handle piano black finish में आपको मिल जाता है। स्पीकर चारों डोर पर मिल जाएंगे। Fabric seats, head head rest आपको एडजस्टेबल मिल जाएंगे। स्पेस की बात करें तो मैंने रिकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है, फिर भी उसके बावजूद मुझे काफ़ी अच्छा इसमें स्पेस देखने को मिल रहा है। पीछे आपको एसी के ब्लोअर मिल जाएंगे, चार्जिंग सॉकेट, पीछे से कुछ इस तरह से इसका इंटीरियर देखने को मिलता है। sunroof जो देखने में काफ़ी प्रीमियम लुक प्रोवाइड करती है। बैक में भी आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं। आर्म रेस्ट कार में आपको दो कप होल्डर के साथ मिल जाएगा। स्पेस की बात करें तो कार में आपको किसी भी तरह की स्पेस देखने की कमी नहीं मिलेगी, और थोड़ा सा हम्प आपको कार के बीच में मिल जाएगा। Car five star safety rating के साथ आती है।
एक बार आप गेट की थर्ड सुनिए।
काफ़ी सॉलिड आवाज़ है इसकी।
कार में आपको तीन मोड देखने को मिल जाएँगे, सिटी, स्पोर्ट और इको मोड। गियर लीवर के चारों तरफ़ आपको पियानो ब्लैक फिनिश और क्रोम वर्क देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर दो का फोल्डर, थोड़ा बहुत अपना कुछ और सामान भी आप रख सकते हैं। Hand brake, six speed manual transmission आपको कार में मिल जाता है। इसमें ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, फास्ट चार्जिंग के लिए भी इसमें आपको दे रखा है। यूएसबी वगैरह भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑटोमेटिक एसी के साथ कार आती है, इसे आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। ऐसे आप एयर का कंट्रोल किस तरफ़ आप चाहते हैं और बूट वगैरह जो ओपन करना है, आप ये सारे ऑप्शन दे रखे हैं, आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हज़ार्ड लाइट के लिए एट इंच का आपको इसमें टच स्क्रीन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत अच्छा फिनिश कार में देखने को मिल जाएगा। बेज कलर में आपको ग्लव बॉक्स इसका आपको मिल जाता है। इसमें आपको लाइट, दो का फोल्डर और मोबाइल जैसे फीचर मिल जाएँगे। ऊपर थोड़ी बहुत सामान के लिए आपको ट्रे या पार्सल अपना रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं। कार की अगर सीट की बात करें तो फैब्रिक सीट कार में इस्तेमाल हुई है। कार काफ़ी चौड़ी मिल जाएगी। यहाँ से आप लाइट इस्तेमाल कर सकते हैं। ये sunroof के कंट्रोल दे रखे हैं। यहाँ पर माइक, कार में आपको sunroof भी मिल जाती है, जो आजकल एक ट्रेंडिंग में चल रही है। इंडियन की चाहत हो गई है कि अब हमें sunroof वाली कार लेनी है। ओ आर बी एम आपको डे एंड नाइट एडजस्टेबल के साथ मिल जाएगा। ड्राइवर साइड पर आपको कोई भी देखने को नहीं मिलेगा मिरर। आर्म रेस्ट आपको मिल जाता है, जिसके नीचे आपको काफ़ी स्पेस भी है। कार का बूट और चेक कर लेते हैं। nexon की बात करें तो nexon आपको 350 लीटर का बूट स्पेस ऑफर करती है। XZ प्लस में आपको parcel tray, boot light, hook और पंचर किट जैसे सामान भी इसमें आपको मिल जाते हैं। नीचे बात करें तो आपको सेम साइज़ की इसमें स्टपनी भी मिलती है, जो कि अच्छी बात है। इसको आप इधर से फोल्ड भी कर सकते हैं। nexon बेस मॉडल से ही आपको ABS, brake assist, traction control जैसे फीचर्स, टू एयर बैग सब कुछ प्रोवाइड करती है। कार के अगर बॉनेट की बात करें तो काफ़ी आपको इसमें बॉनेट मिल जाएगा, क्योंकि ये फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है। इंजन की बात करें तो ये 1.2 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन है, जो कि 120 PS और 170 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। काफ़ी टॉर्क इंजन आपको nexon में मिल जाता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब।